तो है गाइस, कैसे हो आप सभी लोग। तो आज मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ आर्म्ड गर्ल्स का एपिसोड नंबर थर्टीन, या फिर आप इसको ओवीए भी बोल सकते हैं। इवन दो ये एपिसोड स्टोरी से कनेक्टेड है बट फिर भी इसको ऑफिशियल एपिसोड में काउंट किया नहीं जाता है। तो चलो बिना किसी देर के एपिसोड को शुरू करते हैं। एपिसोड की शुरुआत में हमें दिखाया जाता है कि पाँच में से जो चार स्वॉर्ड्स होते हैं वो प्रिंसिपल के सामने खड़े होते हैं उसके समन करने के बाद। और यहाँ पे जो प्रिंसिपल होती है वो बोल रही होती है कि कैसे रिसेंटली उनके अकेडमी में काफ़ी कुछ हो गया, बट लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये थी कि उनके अकेडमी के सबसे पांच स्ट्रॉन्गेस्ट लोग जो कि पूरे स्टूडेंट्स को रिप्रेजेंट करते हैं वो सभी के सभी एम्प्रेस से हार गए, और वो भी बहुत बुरी तरीके से। और ये सुनने के बाद जो एकदम से रिन बोलने लग जाती है कि वो इन सभी की हेड है, इसी वजह से इन सभी की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो वो लेने वाली है। बट लेकिन तभी जो मैरी थी वो एकदम से बोलने लग जाती है कि इसमें उसकी कोई भी गलती नहीं है, इसमें सारे दोस्त उसी का है। और यहाँ पे दूसरी तरफ फरा भी ये बोलती है कि वो सबसे बड़ी है और इसी वजह से वो रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने वाली है इन सभी चीज़ों का। और तभी जो हातोरी है वो ये बोलने लग जाती है कि पूछा किसी ने तुमसे, पूछा किसी ने। और तभी दूसरी तरफ जो इनाबा है वो तो आई नहीं होती है क्योंकि अभी वो थोड़ी सी बिजी होती है। पर लेकिन यहाँ पे सभी की सभी लड़कियाँ एकदम झगड़ने लग जाती है कि आखिर गलती किसकी थी। बट तभी जो प्रिंसिपल है वो एकदम बोलने लग जाती है कि देखा यही तो प्रॉब्लम थी, तुम सभी लोग टीम वर्क में काम नहीं कर सकते और एक दूसरे से झगड़ा करने लग जाते हो। और इसी वजह से जो प्रिंसिपल है उसने ये डिसाइड किया है कि वो पांचों के पांचों स्वॉर्ड को एक ट्रिप में भेजने वाली है जहाँ पे वो सभी लोग अपने टीम वर्क के काम करेंगे और उसको सुधारेंगे। और ये सुनने के बाद वो वहाँ पे सभी के सभी एकदम हैरान हो जाते हैं। फिर वहाँ से सीन शिफ्ट हो जाता है और हमें दिखाया जाता है कि पूरे के पूरे स्कूल में ये बात फैल चुकी है कि जो फाइव स्वॉर्ड्स है वो एक ट्रिप में जाने वाले हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि जो फाइव स्वॉर्ड्स है उनके पास ये भी परमिशन है कि वो लोग एक पर्सन को चूज कर सकते हैं जो कि उनके साथ उस ट्रिप में आएगा। और यहाँ पे जो मासो है उसको बिल्कुल भी अच्छा फीलिंग नहीं आ रहा था इन सब चीज़ों को सुनने के बाद। दूसरी तरफ हमें दिखाया जाता है कि जो चार स्वॉर्ड्स हैं वो एक मीटिंग में बैठ चुके हैं और तभी वहाँ से सीन शिफ्ट होता है और हमें इनाबा को दिखाया जाता है जो कि गार्डन में बैठी होती है। और यहाँ पे उसके पास जो नोमुरा है वो आ जाता है, जहाँ पे इनाबा बोलने लग जाती है कि अच्छा तो तुम फाइनली आ चुके हो। जहाँ पे नोमुरा बोलने लग जाता है कि हाँ, जब तुमने मेरे को कमांड दिया था कि मेरे को अपना जो स्पिरिट बुलेट है वो कैसे यूज़ करना है, तब मेरे को पता नहीं क्यों उसमें काफ़ी अजीब सा फीलिंग आया था और इसी वजह से मैं यहाँ से तुमसे ट्रेनिंग लेने के लिए आया हूँ। और ये सुनने के बाद जो इनाबा है वो एकदम से जाती है और नोमुरा पे literally spirit bullet attack use करती है और वो अटैक बहुत ज़्यादा पावरफुल होता है, जो देखने के बाद यहाँ पे जो नोमुरा होता है वो काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाता है। जहाँ पे इनाबा बताती है कि अगर वो किसी को किस कुछ चीज़ सिखा रही है तो फिर उसको भी वो चीज़ आनी चाहिए। और यहाँ पे जो नोमुरा है वो उसको मास्टर भी बोलता है, जो सुन के इनाबा को काफ़ी खुशी होती है। फिर वहाँ से सीन शिफ्ट हो जाता है और हमें मीटिंग को दिखाया जाता है जहाँ पे जो रिन है वो ये सोची होती है कि आखिर उसको क्या बोलना चाहिए। बट जहाँ पे दूसरी तरफ जो बाकी के स्वॉर्ड्स हैं वो डिस्कस करने लग जाते हैं कि आखिर कौन आने वाला है। जहाँ पे वारा भी बोलती है कि उसके टीम में से कोई आना चाहिए। और यहीं पे दूसरी तरफ जो रिन है वो ये सोची थी कि आखिर वो सभी को नोमुरा के बारे में कैसे बताए कि हमें नोमुरा को ले जाना चाहिए। और दूसरी तरफ जो मैरी है वो भी इसी बारे में सोचे जा रही थी। और जो यहाँ पे रिन और मैरी है वो सोच रहे थे कि आखिर उन दोनों में से कौन पहले बोलेगा।
दूसरी तरफ जो वाराबी और सुगुमी है वो दोनों एक दूसरे से झगड़ा कर रहे थे कि आखिर किसको ले जाना चाहिए। जहाँ पे जो सुगुमी है वो तो क्योबो को ले जाने के बारे में जिद कर रही थी और दूसरी तरफ जो वाराबी है वो उसको मना करे जा रही थी। बट लेकिन हमें दिखाया जाता है कि जितने भी सबॉर्डिनेट्स थे वो सभी गेट में खड़े होकर सुन रहे थे उनकी बातों को। और यहीं पे दूसरी तरफ हमें दिखाया जाता है कि जो इनाबा और नोमुरा है उनकी जो ट्रेनिंग है वो हो जाती है और यहाँ पे जो नोमुरा है वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं कर पाता। जहाँ पे वो बताता है कि इसका बस एक ही रीज़न है क्योंकि वो यहाँ पे जब से आया है वो सबसे फाइट ही करे जा रहा है, उसको रेस्ट करने का मौका ही नहीं मिला। और फिर यहीं पे दूसरी तरफ जो इनाबा है वो बोलती कि अच्छा ऐसा क्या। और फिर हमें दिखाया जाता है कि दूसरी तरफ मीटिंग में नोनो और चोका में से किसी एक को ले जाने की बात चल रही थी और तभी जैसी ये सभी के बारे में बात चल ही रही थी कि तभी गेट तोड़ते हुए सभी के सभी सबॉर्डिनेट्स एकदम अंदर घुस जाते हैं और यहाँ पे बोलने लग जाते हैं कि वो ज़्यादा फिट है इस प्लेस के लिए। और इन the end जो फाइनल डिसीजन था वो रिन के हाथों में ही आता है कि आखिर वो किसको ले जाने वाली है। जहाँ पे जो रिन है उसकी तो हालत ख़राब हो चुकी होती है क्योंकि अब वो नोमुरा का जो नाम है वो ले भी नहीं सकती क्योंकि सभी के सभी सबॉर्डिनेट्स भी यहाँ पे आ चुके हैं। बट लेकिन तभी वहाँ पे इनाबा आ जाती है और वो बोलती है कि जो नोमुरा है वो इस पोजीशन के लिए फिट है। और ये सुनने के बाद जो यहाँ पे सभी के सभी सबॉर्डिनेट्स थे वो एकदम वरीड में आ जाते हैं, ये तो काफ़ी गलत सी बात है। और यहीं पे दूसरी तरफ जो सभी सभी सोर्स हैं वो भी एग्री कर जाते हैं इस बात पे। और तभी एकदम से एक ऑब्जेक्शन आता है जो कि है प्रिंसिपल का, और वो वहीं पे पीछे बैठ के सुन रही थी उनकी बातें और वो बताती है कि जो नोमुरा है वो एक न्यू स्टूडेंट है और उसने जो अपने मिड टर्म्स के एग्जाम है वो भी नहीं दिए हैं और अभी उसके री टेस्ट होने वाले हैं इस वजह से। और अगर वो किसी भी टेस्ट में फेल होता है तो फिर उसको यहीं पर रुकने के बाद जो एग्जाम्स है वो वापस से देने पड़ेंगे और इस वजह से वो यहाँ से नहीं जा सकता अगर वो एक भी एग्जाम में फेल करता है रीटेस्ट में। और फिर वहाँ से सीन शिफ्ट हो जाता है और हमें नोमुरा को दिखाया जाता है जहाँ पे उसके सामने अलग अलग टीचर्स होते हैं जो कि अलग अलग सब्जेक्ट्स में एकदम मास्टर कर रखे होते हैं। और यहाँ पे वो सभी लोग एक दूसरे से झगड़ा करने लग जाते हैं कि आखिर नोमुरा को कौन पढ़ाने वाला है। और झगड़े के दौरान उन सभी के पास ये आइडिया आता है कि उन सभी का टेस्ट होना चाहिए जहाँ पे जिस भी पर्सन का एकदम टॉप स्कोर आएगा वही पर्सन नोमुरा को पढ़ाने वाला है। और फिर हमें शाम का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे उन सभी का टेस्ट हो चुका था बट लेकिन सभी का मुंह उतरा हुआ होता है क्योंकि सभी को परफेक्ट स्कोर मिले होते हैं। और यहाँ पे वो सभी डिसाइड नहीं कर पाते कि आखिर कौन नोमुरा को पढ़ाने वाला है। बट लेकिन उसी दौरान उन सभी को रियलाइज़ होता है कि कैसे उन्होंने पूरा दिन बर्बाद कर दिया है और अब वो लोग डिसाइड करते हैं कि अब उनको बिल्कुल भी टाइम वेस्ट नहीं करना। बट तभी वो देखते हैं कि जो नोमुरा है उसकी जगह ही खाली है और यहाँ पे वो गायब है। और फिर हमें दिखाया जाता है कि जो वो सभी लोग बॉयज़ डॉम में पहुँच जाते हैं जहाँ पे वो देखते हैं कि जो नोमुरा है उसको मासाको द्वारा पढ़ा रहा है और ये वो दोनों काफ़ी बढ़िया तरीके से पढ़ रहे होते हैं, जो देख के यहाँ पे वो सभी लोग हैरान हो जाते हैं। फिर वहाँ से सीन शिफ्ट हो जाता है और हमें दिखाया जाता है कि ट्रिप में वो सभी लोग पहुँच चुके होते हैं जहाँ पे सभी की सभी लड़कियाँ एकदम कमाल की लग रही होती है। पर लेकिन दूसरी तरफ जो नोमुरा होता है उसको सारे बैग उठाने पड़ रहे होते हैं। और ये देखने के बाद यहाँ पे जो वाराबी है उसको मोटिवेट करने के लिए ये बोलती है कि अगर वो चाहता है तो वो किसी भी एक लड़की को पिक कर सकता है उसके साथ बात लेने के लिए। और ये सुनने के बाद जो नोमुरा होता है वो तो भाई लिटरली अमाओ के बारे में सोचने लग जाता है उसके साथ बात लेते हुए। और यहाँ पे सभी जो सातोरी है वो एकदम पूछने लग जाती है कि आखिर तुम किसके बारे में सोच रहे हो, और यहाँ पे जो नोमुरा है उसको समझ नहीं आता कि आखिर वो क्या बोले। अभी रिन उससे पूछने लग जाती है कहीं तुम मेरे को तो पिक नहीं करने वाला है, जहाँ पे नोमुरा बोलता है कि करूँगा तो क्या होगा, जहाँ पे वो बोलती है कि वो उसको करेक्ट करेगी। और यहाँ पे नोमुरा पूछता है कि अगर नहीं करा तो क्या हो गया, तो यहाँ पे जो रिन है वो बहुत गुस्से में बोलने लग जाती है कि मैं तुम्हें करेक्ट करूँगी। दूसरी तरफ मैरी बोलने लग जाती है कि उसके चंगू मंगू काफ़ी बड़े हैं, जिस वजह से वही उसको पिक करने वाला है। और यहाँ पे जो नोमुरा है वो तो उसको काफ़ी अजीब सा रिएक्शन देता है, जो देख के यहाँ पे मैरी काफ़ी गुस्सा करने लग जाती है। तो गाइस अगर आपको एक ऐसा एनिमे देखना है जो कि फ्यूचर पे बेस्ड है और यहाँ पे उसमें सारी चीज़ें फ्यूचर के रिलेटेड है बट फिर भी उसमें एक्शन भरा पड़ा है, तो फिर आप लोग Scarlet Nexus को देख सकते हैं जो कि हमारे चैनल में एक्सप्लेन किया जा रहा है, और उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिल जाएगा। तो अब आगे बढ़ते हैं। दूसरी तरफ वारा भी बोलने लग जाती है कि जो चंगू मंगू का साइज़ है वो मैटर नहीं करता, और यहाँ पे जो वारा भी है वो तो काफ़ी अजीब तरीके से नोमुरा को देखने लग जाती है, जहाँ पे जो नोमुरा होता है वो बोलता है कि हाँ हो सकता है कि चार से पाँच साल में हो जाए मैं तुम्हें पिक कर लूँ। जो देखने के बाद यहाँ पे जो वारा भी है वो उसको बोलती है कि वो उसको मार डालेगी। फिर वहाँ से सीन शिफ्ट हो जाता है और हमें दिखाया जाता है कि जो चोको और नोना होता है वो लोग खाने के टाइम काफ़ी ज़्यादा जेलिस होते हैं, क्योंकि उनको पता होता है कि वो लोग काफ़ी ज़्यादा इंजॉय कर रहे होते हैं। और यहाँ पे दूसरी तरफ जो फाइव सॉर्ड्स होते हैं वो काफ़ी बढ़िया खाना खा रहे होते हैं, भाई लिटरली कितना गजब का लग रहा है। और दूसरी तरफ जो नोमुरा है वो तो राइस बॉल्स खा रहा होता है आराम से कोने में पड़े हुए। उसके बाद हमें दिखाया जाता है कि जो चोका और नोनो है वो थोड़ा सा उस हॉट स्प्रिंग के ऊपर रिसर्च करते हैं, जहाँ पे उनको कुछ चीज़ों के बारे में पता चलता है जो कि वो लोग भेज देते हैं रिन और मैरी को। और दूसरी तरफ जो यहाँ पे रिन और मैरी है वो लोग जब मैसेज पढ़ते हैं वहाँ पे ये लिखा था कि ये जो हॉट स्प्रिंग है ये काफ़ी पहले बना था, वो भी एक शूटिंग स्टार की मदद से, और इसी वजह से इस हॉट स्प्रिंग में जो भी पर्सन सबसे पहले जाता है वो पर्सन का जो डीपेस्ट विश होता है वो पूरा हो जाता है। और ये पढ़ने के बाद वो सभी लोग बात करने लग जाते हैं कि अरे ये सब तो ऐसी अफवाहें हैं कस्टमर को अट्रैक्ट करने के लिए। दूसरी तरफ यहाँ पे जो चोका और नोनो है वो लोग बात कर रहे थे कि कैसे हो सकता है कि वो सभी लोग फाइट करने लगे हो इस बात पे कि कौन अंदर पहले जाएगा। और यहीं पे दूसरी तरफ जो फाइव सॉर्ड्स हैं वो लिटरली स्टार्ट कर चुके होते हैं लड़ाई, सिवाय इनाबा के, क्योंकि वो अपना डिनर उठाने के बाद दूसरे रूम में जाके आराम से डिनर करना स्टार्ट कर देती है। और यहाँ पे दूसरी तरफ जो यहाँ पे बाकी के सॉर्ड्स थे वो अपनी लड़ाई कंटिन्यू कर रहे होते हैं, जहाँ पे जो वाराबी है वो रिन से लड़ रही होती है, जहाँ पे जो रिन है वो वाराबी को एक डैमेज देती है और उसको बोलती है कि वो तो कुछ भी नहीं कर पाई। बट दूसरी तरफ तभी हमें दिखाया जाता है कि जो वाराबी है उसने जो रिन का युकाता होता है वही काट दिया होता है और फिर वापस से उस पर अटैक करते हुए उसके पूरे के पूरे युकाता को ही काट देती है और उसको भी हरा देती है। दूसरी तरफ यहाँ पे जो सातोरी है वो मैरी के साथ फाइट कर रही होती है, बट लेकिन जो मैरी है वो बिल्कुल भी फाइट नहीं कर पा रही होती है युकाता में, क्योंकि वो वेस्टर्न शॉर्ट स्टाइल का यूज़ करती है जो कि युकाता में बिल्कुल भी कंफर्टेबल नहीं होता, जिस वजह से जो सातोरी है वो बहुत ही ईजीली मैरी को हरा देती है।
और फिर वो देखती है कि जो वाराबी है वो ऑलरेडी वहाँ से भाग चुकी है और फिर वो भी उसके पीछे भागने लग जाती है और वो भी अपने कपड़े उतारने के बाद। दूसरी तरफ जो यहाँ पे वाराबी है वो एकदम से अपने हॉट स्प्रिंग में पहुँच चुकी होती है और एकदम जंप करने वाली होती है कि पीछे से जो सातोरी है वो पहुँच जाती है और उसके सर पे मार देती है और खुद पहले एंटर कर जाती है हॉट स्प्रिंग में। और यहाँ पे जो वाराबी है उसको समझ नहीं आता कि आखिर यहाँ पे हुआ क्या। दूसरी तरफ हमें इनाबा को दिखाया जाता है जो कि बोल रही होती है कि यहाँ पे दो हॉट स्प्रिंग है और वो लोग बच्चों की तरह लड़ रहे हैं और यहाँ पे वो एकदम रेडी हो जाती है अंदर जाने के लिए, बट तभी वहाँ पे नोमुरा आ जाता है जिसको देखने के बाद यहाँ पे वो एकदम शर्मा जाती है और चिल्लाते हुए नोमुरा को ये बोलती है कि वो उसको मार डालेगी। और दूसरी तरफ हमें नोमुरा की चिल्लाने की आवाज़ें आती हैं और इसी तरीके से ये जो एपिसोड और सीरीज़ है ख़त्म हो जाता है। तो गाइस कमेंट्स में बताना कि आपको ये एपिसोड कैसा लगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सायोनारा।